आज हम सीखने वाले हैं अनारकली कूर्थी की ड्राफ्टिंग करना या फिर इसको आप अनारकली गाउन भी कह सकते हैं यहां पर हमने फैप्रिक लिया है वेलवेट का जो कि हमारा 3.5 मीटर है लेकिन इसका जो अर्ज है वो काफी जादा है इसलिए कम लिया है अगर आप सिंगल अर्ज में ले रहे हैं तो 4.5-5 मीटर फैप्रिक आप इसलिए लें इसमें आपका पूरा फ्लेर आएगा वो बहुत ही अच्छा आएगा उससे आपका बहुत ही अच्छा लुक आएगा और यहां बर हम यूज करने वाले इन सभी लेसिस का यह लेसिस हमें कंबिनेशन में लगानी है इनको हमें घेरे पर लगाना है combine करके अच्छे से and sleeves पर लगाना है इसके साथ है इसको हमें next पर भी लगाना है जो भी portion बचेगा उसको sleeves पर लगाएंगे पहले हम इसकी घेरे को complete करेंगे और यहां पर जो आप देखेंगे कि किस तरह से आप round घ अगा सकते इसका तरीका भी आज आप जानेंगे इसका सबसे पहले हमें draft बनाना होगा draft में आप सब कुछ note करेंगे किस तरह से कल्या निकालनी है किस तरह से land इसके लेनी है तो देखें यह हमने पहले से ही draft बनाया हुआ है सबसे पहले बात करते ही measurement की measurement में हमें चाहिए कूर्थी का चोली वाला portion बोटम का यहां पर हमने लिखा तो बोटम का मतलब यहां पर है चोली से जो नीचे फ्लेयर रहेगा अनारगली का वू कितना रखना है उसके लंबाई तो थर्टी टू इंचीज है ब्रिस्ट का साइज वेस्ट का साइज हिप का साइज नहीं चाह लेयं यहां पर वहां रहेंगी 12 कलिया. Revelation 12 के अलावा हम यहां पर solar कलिया 20 कलिया 24 कलिया इसी रहे सकते हैं यह डिपैंड करताइं की fabric आपके पके पास कितना है। जपना जाएंड़ कोगा उतनी जाधा दियार निचे से घेर हो जाए गयर कर साइगा उसमें 6 इंच का आप लूजिंग डालेंगे और जितनी भी कली आपको बना लिए उससे आप डिवाइड कर देंगे तो यहां पर हमारी कली की जो चोड़ाई निकल के आ जाएगी और यह आएगी उपर से 4.25 इंच आ गई है इसमें 1 इंच हमें लूजिंग डालनी होगी क्योंकि जो कली होती है दोनों साइड से आधा आधा इंच सिलाई में चली जाती है तो इसलिए उसको 1 इंच बढ़ा लेना होगा अब यह तो बात थी कमर के पास से कली की चोड़ाई जो अपने कमर से ही निकाल ली है अब बात करते हैं जो नीचे से है रहेगा वो कितना रहेगा तो एक ही कम से कम 10 से आप शुरू करें और 25 तक आप इसलिए जा सकते हैं जितना आपके पास फैबरिक होगा उसी के हिसाब से आपको कली की चोड़ाई निकालने होगी माल लीजे हमें यहाँ पर 10 कली निकालनी है और हमारा पास फैबरिक है 150 इंचेश तो इसके हिसाब से 150 को आप डिवाइड कर देंगे अपने 10 कली उसे 15 इंच निकल के आजाएगा तो आप 300 इंच को डिवाइड कर देंगे जितनी भी कली आप निकाल रही है माल लीजे आप 10 कली निकाल रही है तो 30 इंच आपका निकल के आजाएगा तो इस तरह से हलका कैप्ड़ेशन हमें मिल जाएगी कि कि इतना इंच का कपड़ा हमारे पास है और कली की निचे से चोड़ा हमें कितना लेनी है अब यह हमारा चोली वाला पोशन है जो भी चोली के लेंध होगी उसमें एक प्लस करके लेंगे क्योंकि आधा इंच हमारा निचे से जाएगा आधा इंच हमारा शोल्डर के पास से जाएगा वन एन हाफ इंच का आप यहाँ पर डाउन लगाएंगे बागे जब कटिंग करेंगे तो इन सबी चीज़ों को अच्छे से समझेंगे तो चलिए इसका हम कटिंग करतें स्टैप बाई स्टैप कर लिया चलिए आपको देंगे यहां पर हमने अपनी चोली के लिए मार्किंग की हैं मार्किंग में देख सकते हैं फोर फोल्ड करके रख लिया फैब्रीक को तो इसलिए फोर फोल्ड में दोनों चोली एक साथ निकल गई है अगर आपके जो चोड़ाई कम है तो दोनों चोली आपको अलग अलग निकालनी होंगी यहां पर आप मेजरमेंट देखें जो लंबाई रेडी करनी है हमें वो 18 इंच करनी है तो हमने एक इंच एक्स्टा ले लिया अपने चोली को यानि कि 19 इंच हमने इसको ले लिया है शोल्डर को लेखेंगे आम होल को देखेंगे बागी शिच देखेंगे 17 इंच का इनका यहां पर आपका नेक बड़ा है तो आप इसमें से तीन इंच भी कम कर सकते हैं आठ हमने लिया है इसका आम होल और आर्म होल के साथ हमने यहां पर देखेंगे जितना भी बोड़ी पर आम होल हो उसका हाफ यहां पर आना चाहिए तो यह कूर्ती बिल्कुल ठिक्स आएगी यह breast size लिया हमने 48 इंका breast size था 2 इंच हमने इसमें losing डाल दी है तो 50 इंच हमारा breast size सेयार हो जाएगा कमर की बात करें तो 11 इंच एन की 44 था तो हमने 2 इंच losing भी यहां पर डाल दी है इसके साथ ही यहां पर हम plates डालेंगे जो भी आपका breast size है उसका 12 हिस्टा आप यहां पर ल होगा उससे आप एक इंच और नीचे आ जाईए और इतना आप ले सकते हैं कुल मिला कर चार चार पांच इस तरह से लंबी डार्ट हमारी बनती है चोटा साइज है तो डार्ट लंबी बनेगी बड़ा साइज है तो डार्ट छोटी बनेगी यहां पर हमने वन एंड हाफ तब यह अपका सही हो जाएगा 2-3 इंच एक्सरा लेना है हमने अपने मार्जन के लिए क्योंकि प्लीट भी आएगी तो प्लीट के लिए अपना पूरा मार्किंग है चोली के लिए इसको हम अप कट कर लेते हैं सेम तरीका निंचे भी हमें दोनों पार्ट एक साथ रख ल तो छोड़ी सी और दोनों तरफ दो-दो पॉइंट इसको दबा देंगे सिलाए में तो अच्छे से यहां पर भी हमारी शेप आ जाएगी और नीचे वाले पोर्शन में भी अच्छे से यह आ जाएगा अब इसको हम इसली कट कर सकते हैं दोनों ही पार्ट हमारे यहां पर क यहां पर दोनों ही पार्ट को सेपरेट कर देते हैं और आपने साथ एक बात नोटिस की हो कि यहां पर हम जो मार्किंग कर रहे हैं कपड़े की सीधी साइड पर कर रहे हैं ऐसा क्यों क्योंकि वेलवेट फैबरिक के वह चिपकता है जब आप उल्टा रखती तो अंदर यह च डाला है इतना गया आपको जरूर डालने चाहिए फ्रंट में चाहिए आपकी कोई भी कूर्ती हो इससे आपकी आगे जो आम होल में जोल बनने वाली प्रॉबलम है वो कभी नहीं आएगी तो यह डालना आप बिल्कुल भी ना भूले इसको पूरा कटिंग कर देंगे जो अब हमारा रेडी हो चुका है एंड यहां पर अच्छे से शेप डालेंगे देखे इस तरह से पूरा पूर्शन यह तयार हो गया है अब हम कटिंग करेंगे अपने जो कलिया है उनके लिए तो देखिए हमने यहां पर डबल फोल्ड करके फैबरिक लिया है इस फैबरिक मे कलिय की चोड़े के रहे हैं जितना भी फैबरिक आपके पास उसको डिवाइड करें कलियों से तो हमें यहां पर 12 कलिया चाहिए 18 इंच के आसपास के इनको निकाल सकते हैं जितना हमारा फैबरिक है उसके अकौर्डिंग इसके साथ है अगर आपका कलियों को कल्कुरेट न लगबख 6 कलिया बनाई या ठारा ठारा की एक बारा कलिया बनेगी तो जो लेस थी लेस के हिसाब से हमने घेरा इसका डिसाइड किया है अब उपर से जो हमने कैल्कुलेशन में निकाला था 5.25 तो दोनों तरफ आपको बराबर बराबर उसको बाठ देना है और देन इसको यह यहां पर आपको मिलाना से देख लीजे बिल्कुल यह तिरषी लाइन यहां पर आपको मिलानी है बीच में जो आइन ती सेंटर की लाइन थी उसको नहीं मिलाना है उसको एजटीज रहेगी जो बाकी की दो लाइने उनको आपको नीचे यहां पर मिला देना है और देखिए जो कली होती लगबग हमारी पंदरा थारा बीस चोबीस थाइस तीस इतना तक ही निकल कर आती है जितना ज़दा फैबरिक को आपके पास उसको डिवाइड कर दीजी जितनी भी आपको कलिया बनानी है जस्ट आपकी कली की चोड़ा नीचे से निकल करके आजाएगी अब यहां पर इसमें आपको इसके अपोजिट मार्किंग करनी है अब इसके अपोजिट बनाएंगे यहां पर तो जो कली का उप इन रेहो रहे हमें वाला हिससे है अपकी बार यहां पर रोंख करेंगे 5.25 इंच हम यहां पर मार्क करेंगे यहीं से हमारी फैब्रेक की वे शिवेश्टेज नहीं होगी आप डारेक्ड मार्किंग कर सकते हैं यहां अगर कोई प्रेंटज वेब्रों इस vine कreng का पर प्रिं नहीं होती हम डारेक्ट एक के अपोजिट एक करके अपनी कलिया निकाल लेते हैं तो इस तरह से कलिया निकालेंगे अब दोबारा से सभी मार्चिंग जैसे पहले कली में की हैं यहां पर 5.5 इंश लगा लेंगे 5.25 इंचे और नीचे के सैड अपना 18 इंश पर मार्ट कर को गेंगे तो यह जो फ Edric हमने रखा था यह डबल में रखा था याने कि जितनी कलिया ऊपर आपको दिखाइ दे रही हैं उतनी ही कलिए नीचे वाले हिस्से में हैं तो यहां पर हमने इन Phase 3 कलिया मार्किंग की है तो सेम के यह च्राइड nar अबुस्ट पर उच्छ से बागी के से निकाल देंगें। calm कर में इसमें कर लेंगें we take care i Jeżeli time कर लेंगे के अब इसथे आपको स्टार्ट करना एच्छ तीषे में निकला में स्टार रहेता है तो यहांब इस तरह में कुरें सब्सक्राइब करेंगे बूदिक ने अब froths फैबरिक में निकल करके आ गई हैं इसी तरीके से आपको भी काम करना है कि कम से कम कपड़े में आपको ज्यादा से ज्यादा फ्लेयर को तैयार करना है यह हमारा अभी एक पार्ट कट चुका है इसको सेपरेट कर लेना है और देखे यहाँ पर यह डबल डबल है पूरा इस तरह से पलट करके यह उपर की तरफ फिर दोबारा से आजाएगी तो प्लेन फैबरी के तो को ही दिकत नहीं है डारेक्ट कलिया निकालेंगे प्रेंट होगा तो दिकत आएगी फिर हमें सिंगल सिंगल निकालने भड़ेंगे तो इस तरह से आप इनको निकाल देंगे यहाँ पर हमने सभी कलिया निकाल ली हैं दस आपको यहाँ पर दिखाई बना मीटर आपके पास है तो इनको जोइन करें गें इस तरह से एक दूसरे के ऊपर रखेंगे यहां पर और यहां से स्टिच कर देंगे आफ इंच का मार्जन छोड़ते हुए इनको आपको सभी को जोइन कर लेना है उसके बाद हम चोली तयार कर सकते हैं अपने स्लिव को त जितना भी लेंद्ग आपको चाहिए उससे आप 2 इंच एक्सा लेती है नूर्मली जब हमें आगे से फोल्ड लगाना होता है लेकिन इस वाली बाजू में फोल्ड नहीं लगाना है आगे से जस्ट में लेस लगानी है तो सिर्फ आगे से हमें हाफ इंच ही एक्स्टा तो कुल मिलागा जितनी लैंद हमें तयार करनी है उससे सरफ एक इंच एक्सा चाहिए और जितना हमने आम हो लिया था उससे तीन इंच एक्सा लेंगे इसके चोड़ाई को आठ इंच लिया था तो हमने इसको ग्यारा इंच ले लिया है चोड़ाई में 16 इंच बाजू हमें तैयार करनी है तो आप यह 17 इंच की लेंगे जितना रेडी करनी है उससे एक इंच ज्यादा लेंगे जब आप आगे वाले हिस्से में लेस लगा रहे हैं तो यहां पर हमने अपने रिक्वार्मेंट के कोडिंग बाजू की लंबाई को ले लिया है मार्किंग करेंगे बिल्क आपको यहां पर ऊपर की साइड बिल्कुल सीदा छोड़ देना है और इस मार्किंग को आपको नीचे वाली के साथ अच्छे से शेप में मिलाना है लेकिन शेप कहां से जाएगी यह आपको पता नहीं होता है तो आप इस तरह से दोनों का सेंटर ले सकते हैं और एक पॉइंट निकाल लिया और इस वाले का भी आपको आधा निकाल लेना है तब आपको एक पॉइंट यहां पर मिल जाएगा उस पॉइंट से होते हुग आप अपनी शेप को ड्रॉ कर सकते हैं उमीद करते हैं तरीका आपको ज्यान रहेगा आगे जितना मोहरी डैडी करनी ह उसमें आप लूजिंग डाले अपनी चोईस के कोर्निंग टाइट चाहिए तो एक इंच लूजिंग डाले नॉर्मल चाहिए तो दो इंच लूजिंग डाल सकते हैं और आप दो इंच अपना कटिंग का एक्स्ट्रा लें और शेप पट्टी के मदद से आप इसको मिला दी करेंगे दोनों ही स्लीज हमने एक साथ यहां पर कटिंग कर ली है कि स्लीज काटने का यह तरीक बहुत अच्छा तरीका है आप इसको चाहिए तो नोट करके भी रख सकते हैं इससे आपको कभी भी स्लीज कटिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी स्लीज के आगे भी हम पार्ट में गहराय डालनी होती है जिस तरह से हम अपनी कूर्टी में डालते हैं तो यहां पर गहराय डालने के लिए क्या करेंगे जितना भी आधा पोशन है देखिए इस तरह से मेजर कर सकते हैं और इसका हाफ जस्ट आप ले लीजे यहां पर आपको एक निशान बहुत लमबा इसको नहीं लेकर जाना है बस इतनी इसे पोशन में आपको इसके कटिंग कर देनी है यह इस तरह से हमारी कटिंग रही counting यह डाला भी बहुत जरूरी है इससे भी आपका जो फ्रंट पार्ट के आम होल में जोलाता है क्रीज बन दी है वह हमारे नहीं बनेग तो अब इसको हम cut कर देंगे और separate करके रख लेंगे ध्यान रखिएगा यह सिर्फ आपको front वाले दो पार्ट में ही करनी है जब बाजु को खोलेंगे तब इसको हम दो पार्ट में ही करेंगे यह दिखिए इस तरह से हमारे sleeves के cutting यहाँ पर हो गई है साइज के कोडिंग हमने इसको cut कर दिया है अब यहाँ पर हम अपने next शुरू कर सकतें stitching को क्योंकि cutting वारा portion हमारा हो चुका है stitching के लिए सबसे भीर दोस्तों हमने यहाँ पर अपनी कलियों के starting करी है और कलियों, दोनों कलियों को इस तरह से रखेंगे सिधी वाले side इनकी अंदर की side रहेगी और किसी भी एक side से joint करना शुरू करें और एक side अपना जो छोटा बड़ा fabric रह जाता है तो एक side उसको निकाले बाद में वो फिर cut हो जाएगा इस तरह से half inch का हम इसमें maजन रख रहे हैं और पूरे को stitch करे हैं आपने बहुत बार देखा होगा अनारकली के इस सिलाएं के साथ साथ आपको piping मिलती है तो इसी सिलाएं के साथ साथ अगर आप piping लगाना चाते है तो इसी सिलाएं के साथ साथ पाइपिंग में साथ-साथ दबा लीजी सिलाई में ही, वो साथ-साथ ही लग जाएगी, घोटा अगर लगाना है, तो इसी सिलाई के ऊपर बाद में लगा सकते हैं, और इसके साथ ही देखे, यहां पर अपने हमने जो थर्ड कली है, वो जोइन कर दी है, इसी तरीके से एक- चोली के साथ जोइन करके अपना फेटिंग लगाएंगे, तो यहां पर तीन का सेट हमने बना दिया देखी इस तरह से, बिल्कुल सेम तरीके से, हम बाके की कलियों को भी जोइन कर लेंगे, इस तरह से आजाएगा, यह हमने एक सेट तयार कर दिया है, जो कि हमारे अच्छ तयार करना होगा, इसके लिए सबसे नेक काटिंग कर एंगे सबसे पहले, नेक काटिंग के लिए हमने यूज करें के पेपर फ्यूजेग का, आप शाएट बेस बधे बहुत हैवी है लरडि, तो इसलिए फ्यूजें हम लाइट लगा रहे हैं, यहाँ पर आधाइच हमने एक्स्रा लिया है जो हम एक्स्रा लेते हैं अपनी शूल्डर में जाने के लिए और नेक के विट थोड़ा ब्रॉड रखना है तो फोर के नियर रखी हमने आप अपने साइज के अकोडिंग यहां पर रखें यहां से लेंगे जितना भी गला हमें तैयार करना है तो फ्रंट पर यहां पर हम मार्किंग करेंगे 9 इंचेज पर थो यहां पर सबसे पहले विनेक के ड्रॉग करने के लिए आप एक स्टेट लाइन लगा दीजिए लेकिन इस तरह का स्टेट नेक हमें नहीं रखना होता है क्योंकि अच्छा नहीं लगता है कुर्तियों में तो आप इसक तक भी आप इसको अंदर से डाउन कर सकते हैं तो इस तरह का वी नेक चलता है हमारी कुर्तियों के साथ तो यह वाली शेप आप बनाएं तो ज्यादा अच्छे से हमारी शेप उभर कर आएगी जब इनेक तयार हो जाएगा तब इसकी शेप को आप देखें किस तरह से आपको एक बहतरीन सा शेप मिलता है अब यहां पर एक्स्ट्रा को कट कर लेंगे एंड वन इंच के नियर हमने यह अपना नेक जो है निकाल लिया है उपर से इसको कट करके बिलकुर बराबर कर देंगे अब देखे इस तरह का हमारा शेप आएगा यह बिलकुर वी नेक नहीं है ह सबसे पहले स्टेट मार्किंग करेंगे एंड हाफ इंच छोड देंगी जो कि हमें शोल्डर में लेना है उसके बाद यहां से आप डैप देखेंग कितना आपको रखना है तो यह हमें रखना है 6 इंचीज 6 पर एक मार्क लगाएंगी एंड जो गले की चुड़ाई है वो स इस वाली कूर्ती के लिए तो हमने चोड़ा थो ज़्यादा रखी है क्योंकि हवी साइज के कोडिंग नेक हमने यहां पर चार तक रख लिया है कम साइज है तो आप 3 इंच तक सवा 3 इंच तक साड़े 3 इंच भी रख सकते हैं अब यहां हम कटिंग कर देंगे कंटिंग ठाव'llड़ा हम्सी एग अच्छ के साथ के साथ कंटिंग करें जितमा च्च होगी कटिंग में उत्मा इसके ओ सक्टिंग हमारी बाद में भी आएगी अब सेमे में माहिन चोड़तके बाहरा से भी किणड़ करद कर लेगे हमारा नेक्स टेप है इसको पेस्ट करने का तो यहां पर फैब्रिक के ऊपर आपको इस तरह से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है और जित्मा वीर्थ आपने रखी है वो आप मार्क कर लेजे यहां पर यह बहुत ही अच्छा तरीका है नेक को पेस्ट करने का देखिए जो भी अपने गैप रखा होगा हमने 8 इंच रखा था तो 8 इंच पर हमने यहां पर मार्किंग कर ली और इन मार्किंग के ऊपर अपने गले को रख दीचे इस तरह से अब देखिए धान से इसको पेस्ट करना है शुरुवात में जो ऊपर के दोनों किनारे हैं हमारे यहां पर प् निक्स हो जाएंगे और हमारा गला फैलेगा नहीं तो अब आराम से हम पूरे नेक में पेस्ट कर सकते हैं देखिए इस तरह से पूरे नेक को हमें तयार कर लिना है और अब यहां पर माजन छोड़ते हुए कट कर देंगे रफली यहां पर कट करना है बाद में एक्स्टाज होगा हम थोड़ा बाद में पर कट कर देंगे बहुत कम माजन ना रखे कि आपको फोल्ड करने में दिक्कत आए थोड़ा अच्छा खासा माजन रखे आधा इंच तक से ज्यादा ही रखे आधा से सेम आपको बैकने के ल बाद में निकलता है तो यही रिजन होता है कि जो गले की चोड़ाई दोनों के अलग अलग रखी गई है इस वज़े से एक चोटा रह जाता है तो आप पहले फिक्स करके रखेंगे दोनों की चोड़ाई को तो वह दिक्कत आपको नहीं आएगी यहां पर हम बैक में एक को कट कर लेती है अफली उपर से जो में लाइन लगाई थी उसी पेसे आप कट कर देंगे अब हमारे दोनों ही नेक तैयार है अब इनको हमें स्टिच करना है तो सबसे पहले जो माज़द हमने रखा था उसको हम स्टिच करेंगे और यहां वैलवेट ड्रस था तो हमने जो देखिए इस तरह से लगाएंगे पूरे में अब आप एक्स्टा को कट कर सकते हैं अगर आप शुरुआत में ही कम मार्जन लेंगे तो फोल्ड करने में बहुत दिक्कत आएगी तो मार्जन आप अच्छा खासा लीजिएगा इस तरह से बाद में पूरे को कट करके सेव इसके उपर से लगाएंगे इससे एजी रहता है सेम अब इसको भी हमें फोल करके रेडी कर देना है एक्स्टा मार्जन को काट देना है हमारे दोनों ही नेक यहां पर काफी अच्छी फिनिशिंग के साथ तयार हो गए हैं आप एक एक करके इनको अपने कूर्टी के सा लगाते हैं बिल्कुल एक एक स्टेप आप ध्यान से देखिए बहुत अच्छी तरीके से आप सीख जाएंगे सबसे पहले सेंटर निकालेंगे गले का बीच और पीच इस तरह से रखेंगे फोल्ड करके और यहां पर एक कट लगाएंगे अब जो अपना चोली वाला पोशन है देखिए यहां पर इसका भी आपको सेंटर लेना होगा बिना सेंटर ले आप कोई भी नेक नहीं लगाएंगे नहीं तो थोड़ा बहुत तिर्चा जाएगा नेक तो अच्छा नहीं लगेगा पहनने के बाद तो सबसे पहले सेंटर निकलना बिल्कुल भी ना भूले पूरी चोली में पूरी कूर्ती में हो चाह सेंटर हमेशा लेना है इससेंटर हो जाने के बाद यहां कट से कट मिलाते हुए इसको ऐसे रखेंगे ध्यार रखेंगे कोई बी गले का साइद उपर ना निकले और ना ही छोटा पड़े, बिलकुल शोल्डर के बराबर रहे यहाँ पर एक स्टिच लगा देंगे और चाहे तो यहीं से हम साइड में आ सकते हैं इस तरह से स्टिच लगाएंगे स्टिच लगाते हुए ध्यान रखेंगे, छोटे छोटे पोर्शन में स्टिच करें और अपनी जो शेप है वो खराब नहीं होनी चाहिए तो बहुत बड़े पोर्शन में एक ही बार स्टिच कर देंगे तो दिखकर आएगे छोटे छोटे पोर्शन में स्टिच करें अब इसको हम अंदर से कट कर देंगे ध्यान रखेगा गले की सीधी वाली साइड कूर्ती के सीधी वाली साइड पर लगाई गई है तकि फोल्ड होने के बाद ये हमारे उल्टी साइड चली जाए तो साइड्स का आप जरूर ध्यान रखें अब यहाँ पर एक स्लाई हम इसके पास से लगाएंगे मार्जन को हमने अपने राइंट हैंड की तरफ रखा है यानि कि जो पट्टी है हमारी इसी की साइड मार्जन को दबाया है तब ही हमारे अच्छी शेप में जाएगा इस तरह से स्टिच लगाएंगे अब जब इसको हम फोल्ड करेंगे तो यह बहुत ही इसली फोल्ड हो जाएगा अब सेम तरीकेसे हम यह फ्रंट वाला नेक भी लगाएंगे बिल्कुल सेम तरीका रहेगा जैसे कि हमने अपना बेक वाला लगाया है सबसे पहले सेंटर के लिए करेंगे बिल्कुल कोर्णर पर आजाईए देन हम अपना साइड में आजाएंगे इस तरह से ये स्टिश भी हम लगा देते हैं हमने टाके को त्रोच उटा कर लिया है भी यहाँ पर बहुत बड़े टाके से सलाई नहीं डालने हैं आपको नहीं तो बाद में वो दिखाए लेती है पर आजाएंगे बाद में आजाएंगे पर आजाएंगे बाद में आजाएंगे अब हम यहाँ पर टाक्स पनाएंगे तो यह हमारा फ्रेंट वाला पार्ट है जहां पर हम फोर और हाफ ले रहे हैं टाक्स के लंबाई अपने बस्ट पॉइंट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं बस्ट पॉइंट से एक इंच नीचे यह बड़े साइज में छोटी आएगी लंबाई में छोटे साइज में बड़े आएगी इस तरह से दोनों तरह से हम आधा आधा इंचिस को सिलाई में लेंगे सेम तरीके से हमें अप इसके दूसरे साइड भी बना लेने हैं तक और यहां पर हम इसको स्टिच करेंगे स्टिच करते टाइम हम ध्यान रखेंगे यहां पर आप डबल स्टिच लगाएंगे स्टार्टिंग में एंड देन हम इसको पूरा करेंगे इसके बाद पूरा करने के बाद एक स्टिच इसके उपर आपको और लगानी है हमेशा चाहे बलाउस में बनाएं चाहे गूर्ति म बनाएं हमेशा अपने टक को दो बार आपको स्टिच करना है अब सेम आपको दूसरे साइट भी बना लेनी है यहां पर भी हम मार्किंग कर लेतीं इसकी और सेम तरीके से यहां पर भी इसके सिलाए लगा देंगे यहीं दो टक्स हम पीछे की साइट लगाएंगे पर पीछे तक्स की लंबाई आप बढ़ा सकते हैं according to neck अगर deep neck है तो छोटी बना सकते हैं छोटा गला है तो आप टक्स को बढ़ी बना सकते हैं यह हमने आप जो आम हुल वाली है उनके लिए भी मार्क कर दीजे तीन से साड़े तीन इंच में हम इनकी मार्किंग कर सकते हैं यहां पर एक साड़ मार्किंग है तो इसी तरीके से हम दूसरी साड़ भी मार्किंग कर लेंगे आप ब्रेस्ट और लोवर ब्रेस्ट में बहुत ज्यादा गैप हो दो से तीन इंच का गैप आ जाए तो उस केस में हमें आम होल में भी प्लिट डालने चाहिए यहां पर भी अपर ब् एकसरी से अपनी डार्ट लगाएंगे बट यह डार्ट बभी नहीं रहेंगी थोड़ा आधाएंच से थोड़े सा कम ही रहेंगी जबकि जो नीचे वाँट हैं वह थोड़ासा आधा इसंक हमने बना दी हैं विलकुस सेम हमने दोनों तॉर मार्किंग कर दी आप इनको भी इस तरह से उठाना है और आप यहां से स्टिश करना भी स्टार्ट कर सकते हैं इस तरह से यह देखिए इतना हमने इसको सिलाए में ले लिया है यहां पर भी हम डबल स्टिश लगाएंगे और साथ में यह वाली टक भी बनाएंगे देखिए दर सो चोड़े बनाने के आपके दो से तीन थरीके होते हैं आप प्रिंसस कर चोली भी बना सकते हैं आप बिलकुल बिना टक वाली चोली बना सकते हैं और इस तरह से दो टक्स के साथ हैनé कि आम हूल और कमर वाली किप साथ भी τοब साथ भी बना सकते हैं चौले इन हमें बनाएंगे जिनका साइस कम होता है लेकिन हैवी बेस में आपको प्रिंसर्ज कोर्ड या फिर इस सरह कि डाट के साथ चोली कंड़ार के चाहिए उसमें फिटिंग तो यहां पर हम थोड़े जो टक्स लंबाई ज्यादा लेंगे फ्रंट में हमने फोर एंड हाफ लिया था तो यहां पर गला हमने रखा हूँ छेंच का है उनली छोटा यह बंबा नहीं है तो हम टक्स के लंबाई को बढ़ा लेते हैं इसी तरीके से आपको बिसको बढ़ाना होगा तब आपकी फिटिंग यहां पर ज्यादा अच्छे से आएगी बैक की टक्स हमें से थोड़ा सा बढ़ी रहती हैं यहां पर इस तरह से कट लगाएं अब इन कट्स को उठाकर हम यहां पर अपने सिलाय लगा देंगे करीबन आधा इंच की ही लगाई है हमने यह टक् करेंगे तो टक्स अगर आप लगा रहे हो तो एक्सट अपना माजन लेना बिल्कुल भी ना भूले नहीं तो आपका कमर से फैब्रिक कम बढ़ जाएगा इस तरह से टक्स हमने यहां पर लगा दी हैं इसको भी आपको डबल स्टिश करना होगा सेम तरीके से अपना दूसरे वाले टक्स भी हम लगाएंगे चाहे ब्लाउज हो चाहे चोली हो यह तरीका सब में सेम रहता है हमारा इस तरह से यहां पर भी हमने लंबा अपना बना दिया है डाट को और सेम यहां पर हम डबल स्टिश लगा देंगे कट कर देंगे अब हमारे दोनों ही पार्ट रेडी हो चुके हैं अब इन पर अपना वर्क कर सकते हैं लेस लगा सकते हैं और बाकी के सेचिंग भी लगा सकते हैं इसके शोल्डर को भी जोईन करना है बट उससे पहले हम अपनी जो फ्रंट वाला पार्ट है इसमें लेस लगाएंगे तो देखे यहां पर जो हमारा नेक है थोड़ा सा घुमाव में है यानि कि बिल्कुल स्टेर तो नहीं है तो ऐसे में सीधी लेस को आप कैसे लगाएंगे लेस को हलका सा लूज छोड़ते हुए लगाना है टाइट रखेंगे तो यहां पर दिक्कत आएगी हमें क्योंकि फिर यह इसमें कहीं कहीं प्लीट साएंगे तो लेस को बिल्कुल ढिला छोड़े यानि कि नम करके लगाएं और यहां पर आप इस तरह से अपना कोर्नर बना दें कोर्नर बनाने के बाद आप यहां पर दूसरी वारी साइड आ जाएए और इस ड्रेस में दोस्तों बहुत सारी लेस का यूज करने वाले हैं सेम आप घेरे पर भी सीखेंगे किस तरह से लगानी चाहिए तो देखिए बिरकुछ छोटे छोटे स्टैप्स में लेस को बिल्कुल ढीला छोड़ते हुए आपको लगाना है इससे आप बहुत ही अच्छे तरीके सा अपना लेस को लगा पाएंगे अब सेम आपको क्या करना है जो बाहर वाले स्टिच है उसको लगा देना देखिए अपने आप यह फोल्ड हो जाएगी अब हमें यहाँ पर दूसरी लेस में साथ साथ में लगानी थी तो हमने इसको भी इसके लिचे हलका सा दबा दिया है और अब हम इसके उपर स्टिच लगा सकते हैं अगर सिंगल लेस लगानी है तो डारेक्ट आप पहली वाले लेस के ही कोर्णर से स्टिच कर सकते हैं हम दूसरी भी इसके साथ साथ ही लगा देते हैं इसको भी आपको लूज ही रखना है बहुत टाइट नहीं खीचना है यहां कोर्णर पर आकर इसको फोल्ड करेंगे उपर वाले लेस में भी आपको हलका सा कोना नजर आ रहा होगा तो उठा हुआ है थोड़ा सा उसको भी यहीं पर आपको स्टिच करना है इस तरह से इस्टिच हो जाएगा आप वापिस से हम नीजे आ जाएंगे अब इसको भी आपको स्टिच कर दिना है बाकी हिस्से को तो इस तरह से जो हमारा नेक है वो पूरा तयार हो जाएगा और सेम तरीके से आप कोई भी शेप पर आप लगाए राउंड में लगाए यह स्यूट हाट पर लगाए यह देखिए आप बहुत ही सुन्दर सा इसका दब जाए एक तरह से शोल्डर चॉन करने के बाद लिस नहीं लगे गले के उपर पहले ही लगाने है तो देखिए अब शोल्डर को गुम करना है तो बैक वाले पार्ट को हम इस तरह से निकालेंगे थोड़ा सा बाहर और फ्रंट वाले के ऊपर रखते हुए यहां पर दागे वगर यहां से नहीं निकलेंगे और बहुत उठा हुआ भी यहां से नहीं दिखेगा इस तरह से करेंगे सेम अपना दूसरे वाले साइट भी हम करेंगे यहां पर इस तरह से रखेंगे इसको और इस तरह से फोल्ड कर देंगे यहाँ पर भी हम stitch लगा देते हैं और फिर बात में इसको हम overlock कर देंगे तो इस बिल्कुल perfectly हमारा shoulder ready हो जाएगा देखें यहाँ पर इसको इस step में आपको interlock करना है क्योंकि जब sleeves attach हो जाएगी तो अच्छे से नहीं हो पाएगा यहाँ से तो पहले ही अपना overlock कर लीजिए अब next हम करते हैं अपने नीचे बाल जो parts थे हमारे कलियों बाले उनको हमें stitch करना है यह देखें इस तरह से पलटेंगे तो इस तरह से आपको यह दिखाई देगा पूरी अच्छी तरीका से गुम भी हो गया है and overlock भी हो गया है यह finishing आपकी होनी चाहिए हर एक dress के लिए जो भी आपका upper body का dress से कुरती हैं आपके frocks हैं सभी में shoulder आपको इसी तरह से ready करना है यह बाद में hamming हो जाएगी back neck में थोड़ा सा trim करते हैं हलका सा बड़ा निकल राइज को trim करते हैं और यहाँ पर अपना sleeves लगा सकते हैं देखेंके स्लीव लगाने के दो तरीके होते हैं जो कि दोनों ही हमने आपको बताए हुए हैं एक तो होता है ऐसे पहले आप लगाएं स्लीव को और एक होता है कि बाद में फिटिंग लगाने के बाद लगाएं तो देखें दोनों ही के फायदा है लेकिन जब हम थोड़ा heavy dress बनाते हैं गाउन वगयरा बनाते हैं तो इस तरह से हम बाजू को लगा लेते ताकि हमें fitting का issue रहे उसमें तो एक ही साथ fitting लग जाए पूरे में बाकि और कोई खास reason नहीं है इसका तो दोनों ही तरीके आपको बताए गए हैं आप पर देखिए perfectly हमारा stitch हो गया है यह इसका center है इसी तरीके से आपको जो दूसरी वाले sleeves है उसको भी stitch कर लेना है और यहां पर हम sleeves में भी lace लगाएंगे लेकिन जो घेरा होगा पहले उस पर लगाएंगे ताकि जो lace हमारे पास बचेंगे उनको हम sleeves पर add करेंगे देखिए यह तरीके से आपको जो दूसरे वाली है वो भी stitch कर लेनी है अपर portion पूरा stitch हो चुका है अब जो कलिया है हमारे इसको joint करना है हमें अपनी अपर चोली के साथ तो यहां पर हमने cut लाले हुए हैं जहां पर भी हमारे fitting है और यहां पनी brace का भी fitting आप निशान लगाएंगे कहां तक आपको चाहिए और इसको हम join करेंगे सबसे पहले उसके बाद fitting लगाएंगे तो यहां पर हम पहले कर लेते हैं overlock क्योंकि जो सभी कलिया हैं उनमें हभी तक हमने overlock नहीं किया है तो हर एक को आपको overlock करना है उसके बाद अपने चोली के साथ यहां पर रखेंगे हमने cut लगाए हुए हैं पहले ही आप भी cut लगाके रखें इस तरह से एक दूसरी के ऊपर इस तरह से लगाएंगे और यहां पर इसको stitch कर देंगे आधा इंच का हमें margin रखना है और जहां रखेगा अगर fabric stretchable है तो खीचना नहीं है बिल्कुल normal हाथों से अपना stitch अपको लगाना है अगर आपकी कली वाला portion चोड़ाई में जादा रहे गया है तो दोनों साइड उसको आप बराबर बराबर निकाल दीजिए और इस तरह से देनाफ सिस लगा लेजिए यह हमारा एक पार्ट है सेम तरीगे से हम अपना दूसरा वाला पार्ट भी दूसरी वाले चोली के सा अपना अटेच कर लेते हैं इस तरह से हम इसको रैडी कर सकते हैं जो भी ओवरलोग है उसको किसी भी एक साइड आफ मोड दीजिए यह देखे कट से कट यहां पर भी हमारा मिल गया है इसको भी हम complete कर लेंगे यह देखिए हमारा यहाँ पर ready हो गया है अब हम fitting लगा रहे हैं यह हमारा breast वाला हिस्सा है breast वाले हिस्से से हम नीचे कमर वाले हिस्से में आ रहे हैं बाजू पर अभी fitting हम नहीं लगा रहे हैं जब बाज उपर lace लग जाएगी तो उसके बाद हम उसकी fitting लगाएंगे पहले हम गहरे पर अपनी laces को लगाएंगे यहाँ पर कमर की marking की हुई थी उसके उपर सिश करना है और नीचे तक आप धीरे धीरे आएंगे एकदम से kona नहीं बनाना है धीरे धीरे आप नीचे side को आएंगे और जब नीचे आएंगे तो हलका सा बिल्कुल सीधा सा लगाएंगे क्योंकि नीचे वाले हिस्से में हमें lace लगानी है तो बहुत kona नहीं बनाना नहीं तो हमें lace लगाने में दिक्कत आएगी तो इसलिए हम जब last में आएंगे तो थोड़े शे पोसन में बिल्कुल सीधा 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 stitch लगाएंगे देखे यहां पर हमने हलका सा सीधा सा ही stitch लगा दिया है और जब kona थेक्स्टा उसको हम cut कर देंगे अगर kona निकालते सिलाई में भी तो आपको फिर lace लगाने में दिक्कत आएगी यह देखे अब यहां पर हम अपना stitching लगा सकते हैं जो नीचे वाला घीरा है अपना उसको हम fold कर रहे हैं क्योंकि fold करने के बाद ही हम इसमें lace लगाएंगे तो पूरा का पूरा घीरा जो की दोनों ही parts का है हमारा पूरे को हमें यहां पर fold कर देना है और इस तरह से बहुत चोड़ा fold नहीं करना नहीं तो lace भी बहुत heavy है अगर आप lace नहीं लगा रहे हैं तो आप थोड़ा सा चोड़ा fold लगाईए लग भग 3 इंच का अलग से एक पट्टी लेकर भी आप इसमें लगा सकते हैं बट हम यहां पर lace लगाएंगे तो इसलिए हम इसको सिर्फ एक इंच का ही fold लगा रहे हैं यहां पर हम सबसे पहली lace लगा रहे हैं और बिल्कुल किनारी से सिलाय लगाते हैं इसको लगाएंगे इसको लगाते हुए एक ध्यान आपको रखना है कि नीचे वाला जो फैब्रिक है वेलवेट का वो बिल्कुल भी ना दिखे पूरा cover हो जाए इस तरह से corner से lace लगाएंगे और यह जो lace रहेगी वो तो बहुत easily लग जाएगी क्योंकि सबसे नीचे हमारा लगबग equal part है और lace की चुड़ाई बहुत ज़्यादा भी नहीं है दिक्कत आएगी इससे उपर लगाने में तो उसको ध्यान से देखे कैसे लगाना है यहां पर extra को हम cut कर देते हैं और इधर बॉडर वाय लेस लगाएंगे जो काफी चोड़ी है तो पहली वाय लेस को हलका सा इसके नीचे हम दबा रहे हैं ताकि दोनों लेस हमारी एक साथ लग जाएं और यह लेस लगाते हुए आप ध्यान रखेंगे कि लेस को हलका सा डिला छोड़ेंगे अगर डिला नहीं तो पूरा का पूरा जो नीचे सा पोशन है आपका खिच जाएगा सिलेवटे आजाएंगी क्योंकि जो हमारा घेरा है वह उपर की तरफ कम होता जा रहा है तो ऐसे में जो लेस है वह उपर की तरफ आपकी चुन्नेटे आते जाएंगी तो यहां पर अगर आप ढ़ीले प्षट कर देंगे जो कि हम अपना इसको बाद में यूज कर देंगे इस तरह से अब इसका जो नेक्स लेस रहेगा यह वाला रहेगा पैटन के कोड़ें और यह वाला लेस भी हम सिंगलस्टेप में लगाएंगे हलका से किनारी एक दूसरे के साथ इस तरह से दबाव में लेते हुए तो यह लेस आपको बहुत ही धिले हातों से लगाने आप देख रहे हैं यहां पर कितना लूज यह पड़ रही है बट हम इसको सेट करने की कोशिश कर रहे हैं जो चोड़े वाली लेस है उसको उसको आपको ध्यानक देखे इस तरह से लूज किया हमने बिल्कुल तरीके से लगा देंगे करीमन छे लेयर्स हमें इसमें लगानी है यह घेर हमारा लगबग साड़े 5 मीटर के आसपार रेडी हुआ है एक और चोड़ी लेस हमारी यहां पर लग रही है इसकी पी चोड़ी अच्छी खासे है तो इसको तो और भी ध्यान रखना होगा क्योंक लगाना है देखिए इस तरह से आई होप आपको यह चीज समझ में आ गई होगी तो बस आपको इन चोट चोटी बातों का ही ध्यान रखना है कभी अगर आप घेरे पर लगाएं लेसे को और यह तो हमारा जो घेरा है वो कलियों वाला है लेकिन अगर आप अम्रेला वगरा घेरा ले रहे हैं तो इस तरीके का यूज नहीं होगा क्योंकि अम्रेला का जो घेरा होता है बहुत ही गुलाई में होता है वहां भर इन लेस इसको आपको अब इसके भी कॉर्णर से एक स्टिच लगा देते हैं बहुत ही लूच छोड़ना पड़ेगा इसको पूरे को बिल्कुल हलका सा तिकोना लेस आएगा उसको भी सेम तरीके से ही हम लगा देंगे और यहीं पैटर्न हम कोशिश करेंगे स्क्रीव पर भी रहे इसी से मिलता चुलता देखिए यहां पर लास्ट में हमने एक और तिकोना जो देख रहे हैं यह और एड़ किया है और फाइन बाजु दागे से हमारा स्ट्रेट है तो बाजु की फिटिंग को भी पूरा कर देते हैं क्योंकि फिटिंग हमने छोड़ रही थी लेसिस की वज़े से और इसको भी हम पूरा कर देते हैं नीचे तक पूरे में डबल स्टिस लगा देंगे सेम तरीके से अपना जो दूसरे अगर भी दिखाएंगे उनको बहुत ही ज़्यादा पसंद भी आया है और इसी वजह से उन्होंने बहुत सारे और भी ड्रेसे संसे रेडी करवाए हैं यहां पर लेसिस को ना मिलाना होगा जो भी लेसिस हैं उनको एक दूसरे साथ मिलाना होगा ताकि पहनने के बाद यह जो कर देंगे अब हमारा फाइनल लुक आप यहां पर देख सकते हैं हम डमी के साथ भी है देखिए इसको ट्राय कर देखते हैं बाकी कस्तमर के साथ भी आपको आइडिया आएगा अच्छे से कैसा लग रहा है देखिए इसका नेक कितना खुबसूरत लग रहा है साथ में यह आप इसका फाइनल लुक यहां पर देख सकते हैं आई होप यह वीडियो आपके लिए बेनिफीशल रहेगा आप अपनी सिलाई को और बहतर बनाने का प्रियास करेंगे और इस तरह की ड्रेस को जरूर ट्राय करेंगे थैंक्यू दो तो मिलते हैं नेक्स क्लास में कोई भी डाउट आपका बचना नहीं चाहिए आपको एक कुर्ती पूरी तरह से बनाने आ जाए यहीं हमारी क्लास का पूरा उद्देश्य है तो आई होप आपको यह समझ में आ गया होगा और कस्टमर के साथ भी आप फाइनल लुक देख सकते कितना खुश है यह